नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं इतिहास के पन्ने मेरी नजर से। आज हम पाकिस्तान की बात करेंगे। जी हां, पाकिस्तान की, मगर ना जिंदाबाद और ना ही मुर्दाबाद, बस बात करेंगे। बात करेंगे रिप्रेशन की और उन सालों की जब दमन का जवाब प्रतिरोध से हुआ, खास किस्म की रेजिस्टेंस से। एक ऐसा प्रोटेस्ट जो मैदान जंग में नहीं बल्कि किताबों और कागजों में, कलम से और गीतों से हुआ। जिन लीडर्स ने अभी तक पाकिस्तान को गवर्न किया है, उनमें से सबसे ज्यादा गहरा प्रभाव military dictator general Mohammad Ziaul Haq का रहा है। 5 जुलाई 1977 को सत्ता हासिल करने के बाद उन्होंने कहा था, उनका उद्देश्य सिर्फ प्रजातंत्र की रक्षा करना और पाकिस्तान की खुशहाली बढ़ाना। उन्होंने कहा, चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर की गद्दी वे 3 महीनों में छोड़ देंगे और निर्वाचित प्रतिनिधियों को सौंप देंगे। वो वक्त कभी नहीं आया। जिया 11 साल तक राज करते रहे। उनकी पारी तब खत्म हुई जब 17 अगस्त 1988 को भावलपुर से इस्लामाबाद लौटते वक्त उनका प्लेन क्रैश कर गया और सारे के सारे 32 लोगों की मृत्यु हो गई। पाकिस्तान के ऑल इन ऑल बनने के बाद जनरल जिया ने 14 मिनट का भाषण दिया था। अपने आप को इस्लाम का सैनिक बताते हुए जनरल जिया ने लोगों को याद दिलाया था, पाकिस्तान का गठन इस्लाम के नाम पे हुआ था। उन्होंने लोगों को बताया पाकिस्तान के सर्वाइवल के लिए मुल्क को इस्लाम के रास्ते पर ही चलाना होगा। उन्होंने ये भी दावा किया पाकिस्तान को और मजबूत बनाने के लिए इस्लामिक सिस्टम्स का इंट्रोडक्शन आवश्यक है। अपने 11 साल के शासनकाल में जिया ने कट्टर इस्लामिक व्यवस्था इंट्रोड्यूस किया। यह सिस्टम सऊदी वहाबिज्म पर आधारित था, जो पाकिस्तान के कल्चर से विपरीत था।
इतनी संकीर्ण इस्लामी व्यवस्था बहुत अथॉरिटेरियन थी। देखते ही देखते जिया ऑटोक्रेटिक डिक्टेटर बन गए। रातों रात मिलिट्री फोर्सेस में इस्लामिस्ट का इन्फ्लुएंस बहुत बढ़ गया। उग्रवादी इस्लामिक सुन्नी सेक्टेरियन ग्रुप्स को बहुत बढ़ावा मिला। शिया और अहमदिया मुसलमानों पर बहुत अटैक्स होने लगे। महिलाओं पर भी बहुत प्रतिबंध लगाए गए। नए नए कानून इंट्रोड्यूस किए गए जिनसे उनके राइट्स कर्टेल किए गए। जिया के कार्यकाल में पाकिस्तान से कई मुल्कों में स्टेट स्पॉन्सर्ड इस्लामिक जिहाद का एक्सपोर्ट हुआ। पाकिस्तान के अंदर एक तरफ तो सिविल सोसाइटी या फिर महिला संगठनों का और दूसरे तरफ तमाम माइनॉरिटीज, एथनिक या फिर मजहबी, उन सब का भयानक रिप्रेशन हुआ। जिया ने socially conservative petty bourgeois class को प्रमोट किया और पुराने एलिट के खिलाफ एक मुहिम छेड़ी गई। डेमोक्रेसी को कुचल के जिया ने पॉलिटिकल प्रोसेसेस को खत्म ही कर दिया। साथ ही पाकिस्तान का इस्लामीकरण से समाज में सोशल कंजर्वेटिज्म ने जड़ पकड़ ली। लेकिन पाकिस्तान में इंटेलिजेंसिया का तबका जीवंत था। सांस्कृतिक अभिव्यक्ति का उतना ही पुराना ट्रेडिशन था जितना कि भारत में। आखिरकार दोनों मुल्क एक ही मिट्टी के ना थे। जिया के 11 साल लंबे टेन्योर में अगर रिप्रेशन हुआ तो रेजिस्टेंस भी खूब देखने को मिला। सरकार के खिलाफ आवाज सिर्फ राजनीतिक थिएटर और सड़कों तक सीमित नहीं रही। जिया के खिलाफ विरोध करने वालों में सांस्कृतिक दुनिया के अनेक लीडिंग पर्सनालिटीज शामिल थे। शायद ही कोई आर्ट फॉर्म उस दौर के कल्चर ऑफ रेजिस्टेंस से दूर रहा, लेकिन कविता या शायरी की खास भूमिका इस प्रोटेस्ट के दशक में देखी गई। किसी भी रिप्रेसिव डिक्टेटर या ऑटोक्रेट की तरह जिया जानते थे उनको खतरा किन हलकों से सबसे पहले हो सकता है। इसीलिए वामपंथी फोर्सेस, सांस्कृतिक और बौद्धिक कार्यकर्ता, छात्रों और शिक्षकों को सबसे पहले टारगेट किया गया। उनको टॉर्चर किया गया, जेल में डाला गया और एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग्स की तो पूछिए ही मत। मोटे तौर पे जिया का टेन्योर तीन फेजेस में बांटा जा सकता है। पहला, जुलाई 1977 से अप्रैल 1979 तक, जब उन्होंने Zulfikar Ali Bhutto को फांसी दे दी। इस दौर में सोशल डिस्कोर्स में अक्सर कहा जाता था, दो इंसान एक कब्र।
इशारा जिया और भुट्टो के तरफ था, उनमें से एक को मरना ही था। कामयाब तो जिया ही हुए क्योंकि उनके पास सत्ता थी। दूसरे फेज की शुरुआत दिसंबर 1979 को हुई थी, जब अफगानिस्तान में सोवियत यूनियन ने फोर्सेस भेजी थी। 1985 तक चलने वाले इस दौर में पाकिस्तान अफगान युद्ध में एक फ्रंटलाइन स्टेट बन गया। जिहाद जिया का पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी बन गया और पाकिस्तान का सबसे ज्यादा इस्लामीकरण इस दौरान हुआ। तीसरे फेज में मार्च 1985 से 1988 तक जिया ने लोकल लेवल में डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस पर एक्सपेरिमेंट्स किए। नेशनल इलेक्शंस नहीं करवा के उन्होंने लोकल बॉडी इलेक्शंस पर जोर दिया। लगभग 35 साल बाद अभी भी अलग-अलग अथॉरिटेरियन सरकारें इसी स्ट्रैटेजी का इस्तेमाल करती हैं। इससे रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी का कैरेक्टर बदल जाता है और जनता की आवाज़ लॉ मेकिंग की प्रोसेसेस तक नहीं पहुंचती है। जिया की तानाशाही के खिलाफ पॉलिटिकल पार्टीज ने movement for the restoration of democracy February 1981 में लॉन्च किया। पाकिस्तान के वामपंथियों ने इस आंदोलन के जरिए ब्रॉड एंटी जिया फ्रंट बनाने की पहल की। पाकिस्तान की सबसे बड़ी opposition party Pakistan People's Party भी शामिल थी। एमआरडी के प्रोटेस्ट गांधी जी के नॉन वायलेंट प्रोटेस्ट का सिस्टम से प्रभावित थे। एमआरडी के लेकिन लिमिटेशंस भी थे और सिंबॉलिक प्रोटेस्ट बनकर सीमित रह गए। जिया ने लेकिन स्टेट वायलेंस में कोई कमी नहीं छोड़ी। आंदोलन के दौरान लगभग 200 जानें गई और करीब 2000 लोग घायल हुए थे। एमआरडी को जिया के मौत के बाद डिसॉल्व कर दिया गया। एमआरडी के बारे में तो बात दुनिया में अब बहुत कम होती है, लेकिन वहीं जिया हुकूमत के खिलाफ रेजिस्टेंस की जो दूसरी धारा थी, जो सांस्कृतिक और ख़ास तौर से शायरी की थी, उसकी लेगेसी शायद एमआरडी से कहीं ज़्यादा महत्वपूर्ण है। गौरतलब है, खास तौर से साउथ एशिया में राजनीतिक संघर्ष के दौरान हमेशा से ही कविताएं पॉपुलर सेंटिमेंट के व्हीकल्स रहे हैं। हिंदुस्तान की आज़ादी के आंदोलन में कवियों ने खास भूमिका निभाई थी। रविंद्रनाथ ठाकुर का खास तौर से भारतीय राष्ट्रवाद की धारणा को जनता के बीच फैलाने में बहुत बड़ा योगदान था।
कविताएं और शायरी बांग्लादेश की आज़ादी के लड़ाई में भी केंद्र में थी। जिया के युग में फैज़ अहमद फैज़ और हबीब जालिब जैसे उर्दू शायरों का नाम उल्लेखनीय है। उनके शब्द और बोल लोगों में उम्मीद जगाते थे और जुल्म से लड़ने के रास्ते बताते थे। हिंदुस्तान में नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ जो आंदोलन अब चल रहा है, उसके दौरान ये स्पष्ट हो गया फैज़ की शायरी अभी भी कितना इंस्पायर करती है लोगों को। जितने लोगों ने हम देखेंगे डाउनलोड करके सुना है या फिर प्रोटेस्ट की सभाओं में जाकर इस गजल को सुना है, पिछले सम टोटल से कहीं ज्यादा है। इस गीत की पॉपुलैरिटी हिंदुस्तान में इतनी कभी नहीं थी। फैज ने हम देखेंगे 1979 में लिखा था। कहा जाता है इस गजल ने आइकॉनिक स्टेटस 1986 में हासिल की थी। इकबाल बानो ने इसे लाहौर के एक कॉन्सर्ट के दौरान गाया था। तालियों की गूंज इतनी तेज और इतनी लंबी चली, लगने लगा छत ढह जाएगी। लोगों में सबसे ज्यादा उत्साह तब दिखाई दिया जब इकबाल बानो ने इस पंक्ति को गाया था। सब ताज उछाले जाएंगे, सब तख्त गिराए जाएंगे। जिया के कार्यकाल में पाकिस्तान में कल्चर ऑफ रेजिस्टेंस ने जो अपनी जगह बनाई वो अब भी बहुत हद तक कायम है। इसका मूल कारण मिलिट्री और डेमोक्रेटिक रेजीम्स का ऑसिलेशन, एक बार इसकी बारी तो फिर दूसरे की। सत्ता में आते ही जिया ने जुल्म करना शुरू कर दिया था, लेकिन इसकी खबर कैसे रोकी जाए? जिया इंफॉर्मेशन का वैल्यू समझते थे। उन्होंने मीडिया को टारगेट किया और सेंसरशिप तुरंत इंपोज कर दिया। चार पत्रकारों ने अपने लेख सेंसर्स को देने से इनकार कर दिया। जिया हुकूमत ने तय किया 13 मई 1978 को इन पत्रकारों को कोड़े लगाए जाएंगे। एक को छोड़ दिया गया हेल्थ ठीक ना होने के कारण। नासिर जैदी, इकबाल अहमद जाफरी और खबर नईम को ब्रूटली पनिश करने के बावजूद बाकी पत्रकार नहीं डरे। पूरे पाकिस्तान में जिया सरकार के खिलाफ मीडिया आंदोलन छिड़ गया। रिस्पॉन्स में जिया ने 11 अखबार बंद करवा दिए और 13 को फाइन किया।
हिंदुस्तान में भी यही दौर आया था और पाकिस्तान की तरह यहाँ भी पत्रकारों ने अखबार और मैगजीन्स के एडिटोरियल स्पेसेस को ब्लैंक छोड़ा था या फिर पब्लिकेशन सस्पेंड कर दिया था। यह बात मैं इमरजेंसी के दौरान की कर रहा हूँ, पाकिस्तान की घटनाओं से कुछ साल पहले। जर्नलिज्म तो ब्लैक एंड व्हाइट में रिपोर्टिंग करती है। पाकिस्तान के लीडिंग शायर्स एक्सपर्ट्स थे, उनके शब्द मल्टीपल मीनिंग्स कन्वे करते थे। जैसे जैसे रिप्रेशन बढ़ा, उसी तरह से रेजिस्टेंस कल्चरल फॉर्म्स के माध्यम से भी बड़े पैमाने पर देखने को मिली। फैज बेरूत चले गए एग्जाइल में, हबीब जालिब को जिया ने जेल में डाल दिया। यह दोनों उर्दू में लिखते थे और भाषाओं में भी, खास तौर से सिंधी में। पोइट्री ऑफ रेजिस्टेंस पढ़ने को मिला। फहमीदा रियाज महिला शायरों में प्रमुख पर्सनालिटी थी। उनको भी पाकिस्तान से भाग निकलना पड़ा जब उनके खिलाफ sedition के चार्जेस लगाए गए। जिया के मृत्यु के बाद ही फहमीदा रियाज पाकिस्तान लौटी। पाकिस्तान के लिटरेचर ऑफ रेजिस्टेंस में बहुत लेखकों ने एक बहुत बड़ी बॉडी ऑफ वर्क विरासत में छोड़ गए। मुश्ताक सूफी, नसरीन अंजुम भट्टी और सारा शगुफ्ता अहम नाम थे। उपन्यास उपन्यासकारों में फ़खर ज़मान और अफजल एहसान रंधावा प्रमुख थे। ज़हूर हुसैन ज़हूर पंजाबी के शायर थे। वह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से भी जुड़े हुए थे। 1979 में उनको गिरफ्तार किया गया था। उनका मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल हुआ था। उन पर आरोप क्या था? एक पब्लिक गैदरिंग में उन्होंने अपनी पंजाबी कविता बल्ले बल्ले का वहां पाठ किया था, उसको गलत करार दिया गया। ज़हूर की एक दूसरी गजल की कुछ पंक्तियां बहुत मशहूर हुई। जे बोला ते मार देंगे, ना बोला ते मर जावा। मतलब अगर मैं बोला तो वो मार डालेंगे, ना बोलूं तो मैं मर जाऊंगा। वाकई बोलना बहुत जरूरी है। जिया हुकूमत को लेखकों पर गुस्सा जल्दी आ जाता था, डायरेक्टली प्रोटेस्ट की बात ना करने पर भी। इकबाल कैसर ने तो भगत सिंह पर एक कविता लिखी थी, तब भी उन पर एंटी नेशनल का लेबल लगा दिया गया था।
उसी तरह अठारह के विद्रोह पर जो लिखा गया था उसे बैन कर दिया गया था। पाकिस्तान के शायरों और लेखकों को मालूम था कि वे ना क्रांति ला सकते हैं और ना ही जिया का तख्त हिला सकते हैं। फिर भी उन्होंने अपना ऐतिहासिक कर्तव्य समझकर डटे रहे। डॉक्टर मुबारक अली उस पीरियड के लिटरेरी कमेंटेटर थे। उन्होंने लिखा था, They realized that they would lose the struggle against the state and its institutions. But in spite of this fact, the movements of resistance continued to oppose suppression and to sustain the hopes of the people that change was possible. In this way, their defeat was their victory. उस दौर के राइटर्स के लिए जीत अलग-अलग तरह से मैनिफेस्ट करती थी। जिया ने जेल में डाल दिया, मगर फिर भी अंदर लिखते रहे और अपना लेखन बाहर स्मगल करते रहे। कुछ साल पहले जब हिंदुस्तान में राइट विंग फोर्सेस उभर रहे थे, फहमीदा रियाज यहाँ आई थीं। उनकी दो पंक्तियां बहुत मशहूर हुई थी। तुम तो बिल्कुल हम जैसे निकले, अब तक कहाँ छिपे थे भाई। फहमीदा रियाज हिंदुस्तान पर व्यंग कस रही थी, किस तरह हमारा मुल्क एक तरह से पाकिस्तान का मिरर इमेज बनता जा रहा है। आज के वक्त पाकिस्तान के शायरों के नाम ये पैगाम उचित होगा, दोस्त जरा हाथ थामो, ये तो बताओ हम तुम जैसे अब कैसे बन सकते हैं। नमस्कार।